हे गाइस तो चलिए आज ना एक ऐसी रेसिपी बनाते हैं जो कि सबको पसंद आती है और हर कोई ना इसे अपने स्टाइल में बनाता है। लेकिन आज हम यहाँ पे बना रहे हैं बिल्कुल पहाड़ों वाली मैगी, पहाड़ी स्टाइल में, जैसे पहाड़ों में मिलती है ना वैसी वाली। तो सबसे पहले तेल गरम करना है और उसमें डाल देना है ऊपर से बटर, और जैसे ही बटर भी मिक्स हो जाए उसके साथ तो फटाफट से डाल दीजिए इसके अंदर एक प्याज और थोड़े से फ्रेश हरे मटर। अब क्या करना है, इसको थोड़ा सा सौटे कर लेंगे ताकि जो मटर है वो थोड़ा सा टाइम लगता है बाकी सब्जियों के कंपैरिजन में पकने में, तो इसलिए मटर हमने पहले डाला, एक हरी मिर्च भी हमने इसके अंदर डाल दी और उसके बाद ना अपनी मनपसंद कोई सी भी वेजीज डाल देंगे इसके अंदर। वेजीज हम भर भर के नहीं डालेंगे, थोड़ी थोड़ी डालेंगे। तो जैसे गाजर डाला और शिमला मिर्च डाल दी हमने। अब क्या करेंगे, इसको कर देंगे मिक्स। सब्जियों को थोड़ा सा हम भून लेंगे अच्छे से और उसके बाद इसमें डालेंगे एक छोटा सा टमाटर। तो सारी सब्जियों की क्वांटिटी मैंने यहाँ पे कम कम ही ली है। फिर डालेंगे नमक थोड़ा सा और थोड़ी सी हल्दी और उसके बाद जो maggi masala होता है ना वो डाल देंगे। तो वैसे तो सारे मसाले maggi masala में ही होते हैं, लेकिन अगर जो थोड़ा सा एडिशनल जो टच हम देंगे ना वो हमने हल्दी और नमक से डाला है। और उसके बाद इसको मिक्स कर देंगे। फिर उसके बाद इसमें डाल देंगे हम यहाँ पे गरम-गरम पानी। तो ये देखिए पानी हमने डाल दिया है, सब्जियाँ पहले ही कुक हो चुकी हैं, तो उबलते हुए पानी में ये और अच्छी से सॉफ्ट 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 हो जाएंगी। और जैसे ही इसमें बॉयल आ जाए ना तो उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे अपने मैगी के नूडल्स। अब इसको मैंने दो टुकड़ों में कर दिया, आपको लंबे लंबे चाहिए तो आप साबुत भी डाल सकते हैं। और उसके बाद बस मीडियम से हाई फ्लेम पे इसे चलाते हुए हम पका लेंगे। जैसे ही जो आपके नूडल्स जो है ना वो सॉफ्ट हो जाएं तो आप समझ जाइए कि आपकी जो पहाड़ों वाली मैगी है ना फटाफट से बन के रेडी हो गई है। तो इस तरीके से मैगी झटपट बनाइए, बरामदे में बैठ के या टीवी देखते हुए गर्मा गर्म इंजॉय कीजिए।